आज कर तेवारों का सीजन है और इन दिनों में कैंडल को सजाने के खास महत्व है कैंडल्स मैंने आपको बहुत बार बनाने सिखाई हैं इन कैंडल्स को सजाना आज मैं आपको सिखाती हूँ इन कैंडल्स को सजाने के लिए में क्या सामान चाहिए आये जान लें ऐक कांडल्स कोई भी बनी हुई थोड़ा सीलवर पेंट डेकोरेशन के लिए सिल्वर थीम के ही कुछ फ्लार्स और फिलर्स और सिल्वर लिक की सबसे पहले हम स्यत्येजिद गोडिश में इसको हम गोल लिया और आप कंडल पे हम इसको इस तरह से लगाएंगे तकestry हमारी खार्नल पेंट हो जाए इन दिनों में थोड़ से सिल्वर कलर ज्यादा ट्रेंड में होता है यह मैंने थोड़ सा स्टार शेप में लिया है क्रिस्मस और नियॉर के दिनों में इस रैक पी शेप थोड़ सी अच्छी लगती है वर्ना आप चाहे तो राउंड या फिस्कुर कैंडल भी आप ले सकते हैं आपके बास कोई पुरानी कैंडल हो उसका भी आप इस तरीके से कोई लॉग बना सकते हैं क्योंकि अल्टिमेटली हमें इसको पेंट करना है तो अगर कलर कोई डिफ्रेंट भी होगा तो कोई शो नहीं है मैंने देख्या आपके लिए कैंडल पेंट करके रेडी की हुए हम इसी को से जाएंगे अब आप देखें इस तरह से सिल्वर नेट का कोई भी एक पीस हैंकी साइज में ले लीजे और इस कांडल को विकुल सेंटर में रख दीजे अब इसके फूर कॉरनर आप लिफ्ट कीजेगा और फिर इसको इस तरह से बैलेंस करते रिबन से टाई कर दीजेए तक यह जो आपका कपड़ा है यह अच्छी तरह से इसी जगार पे इंटाक्ट हो जाए अब हमारा यह इस तरह से यह एडिवा आप चाहें तो इसके कॉर्णर भी थोड़े से कट कर सकते हैं वरना यह अच्छे भी लगते अब हम ऐसे सिल्वर फ्लार लेंगे इसल्वर फ्लास्टिक आप ले सकते हैं और इसको हम ऐसे रोल करते हुए इसके चारों तरफ ऐसे लेकि इसको अच्छे से इंटाट करने के लिए हम जगा-जगा से इसको बांदेंगे दिखे अबी सर्फ फ्लार लगाते ही एक एंडल इसको बहुत सजाएंगे अगर आपके पास में इसल्वर ना हो तो आप किसी भी कलर के फ्लायर लेकर पेंट भी कर सकते हैं अब हमने चुकि यह कपड़ा लगा दिया तो अब इस पर हम ग्लू का काम कर सकते हैं यानि कि यह चीजे हम फिक्स कर सकते हैं जगा जगा